अच्छा अच्छा, आपको स्मार्ट बनना है, आप आए हो india के सबसे smart podcast the Ranveer show Hindi clips के चैनल पर। Subscribe, hit that like button और ये वीडियो को शेयर कीजिए। अफगानिस्तान सिचुएशन की वजह से, taliban की सिचुएशन की वजह से balochistan में बहुत कुछ हो रहा है। शायद दोनों साइड की मीडिया ये अच्छे तरीके से रिपोर्ट नहीं कर रही, तो आप रिपोर्ट कर लो क्या हो रहा है balochistan में।
और मैं मुझे जो न्यूज़ मिल रहा है ये एसेंशियली सोशल मीडिया से मिल रहा है। ट्विटर पर बहुत सारे handles actual from the ground reporting करते हैं कि आज ये हुआ इस जगह balochistan में, और कुछ टेलीग्राम चैनल्स भी है जहाँ से ये सब एक्चुअल न्यूज़ मिलता है। मेन स्ट्रीम मीडिया में बहुत सैनिटाइज्ड न्यूज़ मिलेगा आपको। लेकिन अभी रिसेंटली मालूम पड़ा एक बहुत बड़ा हादसा हो गया था कि कुछ चाइनीज़ लोग थे जो कहाँ था, कराची में था क्या, जो उनका वैन आ रहा था और एक balochistan की एक बलोची लेडी ने अपने आप को सुसाइड बॉम्ब से उड़ा दिया और वो चाइनीज़ लोग भी मर गए।
हम्म, हम्म।
सो चाइनीज़ लोग को टारगेट कर रहे हैं बलोची लोग। I mean the Balochi people are targeting the Chinese, क्योंकि चाइनीज़ जो प्रेजेंस है balochistan में ये एक एक्सट्रैक्टिव प्रेजेंस है, it's a colonial presence, और पाकिस्तानी आर्मी भी कॉलोनियल प्रेजेंस है balochistan में। सो balochistan अभी काफ़ी हद तक एक अधिक इन्फ्लेम हो रहा है। pakistan की आर्मी बहुत सारे एट्रोसिटीज़ कर रही है जो कभी कभी बाहर निकल के आता है, और balochistan का जो बी एल ए है, balochistan लिबरेशन आर्मी, उसका काफ़ी रेजिस्टेंस चल रहा है।
क्या है B L A?
B L A is a freedom fighting organisation, Balochistan Liberation Army. बहुत वर्षों से वो pakistan को रेजिस्ट कर रहे हैं, लेकिन they are essentially rag tag guerrillas, hills में और छुप छुप के वो रहते हैं।
मतलब जैसे यहाँ नक्सलाइट्स हैं उसी तरह।
नक्सलाइट तो बहुत पावरफुल थे india में, इन लोग के पास balochistan लिबरेशन आर्मी के पास उतना पावर नहीं है, लेकिन अभी उनका पावर बढ़ रहा है। और प्रश्न ये उठता है कि उनको वेपन्स और अम्यूनिशन और सब कहाँ से मिल रहा है। The only logical answer is across the border from the from Afghanistan, because और कहाँ से मिलेगा? भारत और balochistan का कॉमन बॉर्डर तो नहीं है, एक ही बॉर्डर है, दो बॉर्डर है balochistan balochistan के, iran और अफगानिस्तान। अब iran को balochistan का फ्रीडम स्ट्रगल बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि आधा balochistan iran के कब्जे में है आज। ये पूरा दूसरा पैंडोरास बॉक्स है। So the eastern most part of Iran is actually West Balochistan, जो iran ने कब्जा किया है। वहाँ के लोग आपको हमारे जैसे दिखेंगे, ईरानियन जैसे नहीं दिखेंगे आपको। सो सो डेफिनेटली iran से उनको वेपन्स और एम्यूनेशन वो सब नहीं मिल रहा है और सप्लाईज नहीं मिल रहे हैं। सो ओनली एक ही ऑल्टरनेटिव बचा है, अफगानिस्तान के बॉर्डर से थ्रू, के थ्रू आ रहा है। और अफगानिस्तान में किसका राज है? taliban का। तो taliban क्यों balochistan बीएलए को सपोर्ट कर रहा है और उनको सप्लाईज दे रहा है? That's the question. और कहीं से तो आ नहीं सकता है। अब मेन स्ट्रीम मीडिया में कहेंगे Taliban is very anti India, लेकिन सत्य ये है कि they they don't hate India, they don't love India. The Taliban has no love for India, but they have no hatred for India also. क्योंकि पिछले बीस वर्ष में भारत ने इतने सारे इन्वेस्टमेंट किया अफगानिस्तान में, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट किया जो जनता को जिसका लाभ जनता को मिला, पॉलिटिशियंस को नहीं। जो यूएस ने इन्वेस्ट किया अफगानिस्तान में, ये सब वहाँ के करप्ट पॉलिटिशियंस के के जेब में गया वो सारा पैसा। जो भारत ने इन्वेस्ट किया पैसा अफगानिस्तान में दो तीन बिलियन डॉलर्स का, वो सारा पब्लिक वर्क्स में था, जिसका बेनिफिट सबको मिला, पॉपुलेशन को, including the family of the Taliban. So the Taliban don't have any hatred for India. They may not love it, they may not love us, but they don't hate us. And they hate Pakistan, क्योंकि उनका बहुत पुराना ब्लड फ्यूड है पंजाबियों के साथ।
हम्म।
पंजाबियों ने उनकी टेरिटरी ले रखी है, ये बात है।
एक और दुबई की कहानी है।
हाँ।
अम, मैंने वहाँ के बहुत सारे टैक्सी ड्राइवर से बात की जो पाकिस्तानीज थे, तो उनको india इंडियंस के बारे में पूछा कि आप इंडियंस के साथ रहते हो?
हम्म हम्म
तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल भाई जैसे हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ खाना खाते हैं, एक साथ फेस्टिवल्स भी मनाते हैं।
हम्म
उन्होंने ये भी कहा कि पर जब अफगान्स मिलते हैं वहाँ थोड़ी कोल्ड वाइब होती है, एनिमोसिटी होती है।
हम्म हम्म ये कौन सी बात होगी यार?
तो मैंने सोचा यार ये क्या सीन है। हाँ मतलब हमने तो पहले से सिर्फ india pakistan की टेंशन के बारे में सुना है, पर अपेरेंटली ये pakistan अफगानिस्तान टेंशन भी फॉर्म हो रही है।
एग्जैक्टली।
और बताइए सर।
तो ये टेंशन की जो जड़ है, जो रूट्स है, इसके जो ओरिजिन है, वो कुछ 200 साल, 200 वर्ष पुराने हैं लगभग। तो अर्ली नाइनटीन्थ सेंचुरी में महाराजा रंजीत सिंह ने एक बड़ा एम्पायर बना लिया पंजाब में। उन्होंने जो अफगानी, जो दुरानी थे, जो अफगान किंगडम था, जो बहुत सदियों तक नॉर्दर्न और वेस्टर्न india में अट्रोसिटीज़ कर रहा था, उसका पूरा बदला लिया। तो अफगान्स ने कश्मीर पर बहुत अत्याचार किए, पंजाब में अत्याचार किए, और और ये पूरा जो रीजन है जो अभी pakistan है एट्सेट्रा, उसमें बहुत अत्याचार किए लोगों पे। तो महाराजा रंजीत सिंह ने पूरा का पूरा भरपूर बदला लिया। सबसे पहले उन सबको हराया, उनकी सारी बहुत सारी टेरिटरी अपने एम्पायर में ले ली, और वो बन गया सिख एम्पायर और अफगान किंगडम का बॉर्डर, जिसमें बहुत सारा पश्तून टेरिटरी था जो सिख एम्पायर में आ गया। उन्होंने कब्जा किया मिलिट्री फोर्स के थ्रू। फिर आ, महाराजा रंजीत सिंह के देहांत के बाद 10 वर्ष के अंदर सिख एम्पायर क्रम्बल हो गया, क्योंकि उनके जो सक्सेसर्स थे वो पॉलिटिकली सावी नहीं थे, उनको पावर को कंट्रोल नहीं कर पाए। सो द ब्रिटिश प्रिवेल्ड, और उन्होंने फिर इस पूरे एम्पायर को टेक ओवर किया, पूरे टेरिटरी को। और जो महाराजा रंजीत सिंह का जो बॉर्डर था विथ अफगानिस्तान, वो फिर ब्रिटिश india और अफगानिस्तान का बॉर्डर बन गया, लेकिन उसमें बहुत सारा पश्तून टेरिटरी था। और 1947 के बाद वो pakistan और अफगानिस्तान का बॉर्डर बन गया। तो आज pakistan में बहुत बड़ा टेरिटरी है जो एक्चुअली पश्तूनिस्तान है, पश्तून टेरिटरी है जो आज pakistan के अंडर है। लेकिन पश्तून जो है दोनों तरफ बॉर्डर के, they do not recognise this line as the border, जो इसको आज ड्यूरांड लाइन बोलते हैं। वो कहते हैं कि जो सारा का सारा पश्तून डोमिनेटेड एरिया है वो अफगानिस्तान में होना चाहिए, नॉट इन pakistan.
तो ये एक बहुत ही लॉन्ग स्टैंडिंग और बहुत सीरियस टेरिटोरियल डिस्प्यूट है between the Pashtuns, who are the majority population of Afghanistan, and the Pakistanis. Pakistan essentially is dominated by the Punjabis, Punjab, uh, Pakistani Punjab, right? तो ये actually it's like a blood feud, बहुत पुराना uh, इनका ये दुश्मनी है और ये आज भी जारी है। तो taliban को pakistan ने क्रिएट किया using Pashtun children, Pashtun boys, जो आज सब taliban फाइटर्स हैं। तो उन्होंने उनको ऐसे मोल्ड करने की कोशिश की कि that you are a religious group, you are a religious organization, not an ethnic organization. लेकिन 99% taliban पश्तून्स है और उनका जो आज आइडियोलॉजी है वो पश्तून नेशनलिज्म है। Their Pashtun ethnic nationalism comes first, religion comes second. Religion भी उनका बहुत इंपॉर्टेंट एक हिस्सा है, उनका कंपोनेंट है, but they are first and foremost Pashtun nationalist, which means that they want the territory back from Afghanistan, from Pakistan.
Sir, तो इस एपिसोड में मैं आपको थोड़ा सा taliban के बारे में भी पूछना चाहूँगा। जैसे हमने वो एक ऑल आउट एपिसोड किया था अफगानिस्तान क्राइसिस के दौरान, छः महीने हो चुके हैं I think since that episode. तो अब क्या हो रहा है? उनकी सिर्फ यही इंटेंशन है कि pakistan के साथ ये जंग लड़नी है?
और taliban का प्राइमरी इंटेंशन ये है कि everybody please leave us alone, we want to govern our country, the Islamic Emirate of Afghanistan. और ये ये भी चाहेंगे कि दूसरे देश उनको रिकग्नाइज करे as the official government of Afghanistan. आज आज भी बहुत कम कंट्रीज उनको रिकग्नाइज करते हैं। taliban आज भी एज अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है across a large part of the world. तो सबसे पहले उनको ये रिकग्निशन चाहिए। दूसरा, उनको अच्छे से उनका देश गवर्न करना है according to their version of what is अच्छा, means whatever rules they have, ये चाहते हैं।
हम्म
उसके बाद ये चाहते हैं कि ये जो लेफ्ट ओवर डिस्प्यूट है विद pakistan उसका हल हो इन their favour. लेकिन taliban का कोई स्ट्रेंथ नहीं है compare to the Pakistani army. Taliban was a terrorist organization, guerrilla organization, उनका कोई फुल प्रोफेशनल आर्मी नहीं है। pakistan का जो भी वो आप बोलो, उनका आर्मी प्रोफेशनल आर्मी तो है, उनके पास पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनके पास एयरफोर्स है, उनके पास टैंक्स है, इन्फेंट्री है, न्यूक्स भी है, मिसाइल्स भी है, सब कुछ है, ड्रोन्स भी है आजकल। सो द taliban का जो कन्वेंशनल स्ट्रेंथ है, it is nothing compare to Pakistan. So obviously वो कभी खुली जंग नहीं लड़ेंगे with Pakistan, but they have a different way of fighting. वो पिछले तीस साल से वो कर रहे हैं, गेरिला वॉरफेयर, टेररिज्म, अंदर घुस के मारो, भाग जाओ। तो pakistan में आजकल ये सब चल रहा है, स्पेशली इन balochistan. तो वो खुल के कभी कुछ नहीं करेंगे अगेंस्ट pakistan, खुल के सामने हंसेंगे, स्माइल करेंगे, we are all nice और we are all brothers, ये बातें होगी, लेकिन it's not that way. So Taliban का लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव या होप है कि वो पश्तूनिस्तान को वापस इंटीग्रेट करे with Afghanistan. Short term, medium term objective है कि अपना रूल अफगानिस्तान में स्टेबलाइज करे और अफगानिस्तान को पूरी तरह से मोल्ड करे in their vision of what Afghanistan should be. तो अभी ये चल रहा है।